कहते हो कि तुम्हारे पास F-16 को उड़ते रहने के लिए you don't have money.
मुल्क ऐसी सतह पे आ पहुंचा है कि इंडिया का डिफेंस बजट आपके पूरे बजट के बराबर हो गया है।
इसमें बहुत सारे सवाल हैं, क्या हम इंडिया का मुकाबला कर पाएंगे?
उसका मेंटेनेंस के लिए six hundred and eighty two thousand dollars देना है, जो कि ज्यादा बड़ी रकम नहीं है, सात सवा सात करोड़ पकड़ लो मोटा मोटी। तुम्हारे पास उतने पैसे नहीं है इंडियन रुपीस।
अगर हमारा डिफेंस बजट ना हुआ तो क्या हमारा डिफेंस स्ट्रांग रहेगा?
और वो आपको ब्लैकमेल करने की पोजीशन में आ गए।
फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स की वजह से F-16 फाइटर जेट जो है पाकिस्तानी एयरफोर्स के, वो धम से नीचे बैठ जाएंगे,
और इस तरह की बहुत सारी चीजें हैं जो डेफिनेटली जो इंपॉर्टेंट है और जो समझ
अब अगर इकोनॉमी को आप नहीं संभालते, मुल्क में दहशतगर्दी का खात्मा नहीं करते, तो आपकी सर्वाइवल खतरे में है।
क्योंकि fighter jets are very difficult and very expensive to buy and to maintain.
तो कोई शर्म आनी चाहिए ये कहते हुए।
कि पाकिस्तान जो है वो अपना डिफेंस बजट जो है वो कम कर रहा है।
साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर मिले थे इन्हीं F-16 के चलते कि इसका मेंटेनेंस करवा लो। साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर कहां गए किसी के बाप को नहीं पता, कौन गड़क गया, डकार नहीं मारी इन लोगों ने।
तो आपके पास बिल्कुल ये हक है पार्लियामेंट बैठे और पार्लियामेंट ये फैसला करे कि एयरफोर्स को आधा कर दो, नेवी को आधा कर दो, फौज को तो तकरीबन एक दो तिहाई ख़त्म कर दो।
अमेरिका ने इनके सर को पुचकारा, बोला Tommy very good Tommy. Tommy ने अपनी पूंछ हिलाई, अमेरिका ने बोला जाओ हम तुम्हें F-16 देते हैं। पाकिस्तान ये कहता है कि हमने F-16 खरीदे, खरीदे खरीदे कुछ नहीं, खरीदे खरीदे कुछ नहीं। फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स की वजह से F-16 फाइटर जेट जो है पाकिस्तानी एयरफोर्स के, वो धम से नीचे बैठ जाएंगे, क्योंकि fighter jets are very difficult and very expensive to buy and to maintain. आसान नहीं है भाई ये, बिल्कुल ये शेर पालने वाली बात होती है। फाइटर एयरक्राफ्ट पालना मतलब शेर पालना। हजारों डॉलर एक फ्लाइट में, जो प्रैक्टिस की फ्लाइट होती है ना, उसमें हजारों डॉलर चले जाते हैं एक फ्लाइट में। अब आप समझो इतने एयरफोर्स जेट सॉर्टी कर रहे हैं सवेरे रात को, यू कैन इमेजिन। अब इनका देखो, द मिराज रीबिल्ड फैक्ट्री, एक है फैक्ट्री का नाम, एमआरएफ बोलते हैं, मिराज वो वाला एमआरएफ नहीं, हमारा वाला इनका अलग है, पाकिस्तानियों का गंदा सा। तो मिराज रीबिल्ड फैक्ट्री है, इसने बोला है कि साहब directorate of logistics of the Pakistan aeronautical complex, इन्होंने बोला है कि साहब F-16 एयरक्राफ्ट हैं जो इनके मेन लड़ाकू विमान है पाकिस्तान के, एक तो F-16 है जो अब उड़ नहीं पा रहा, और एक जे, जे एफ सेवनटीन थंडर था इनका, जे सेवनटीन थंडर, वो वैसे भी नहीं उड़ पा रहा था, वो चाइनीज माल है तो उसका कुछ नहीं पता, उड़ेगा तो लैंड करेगा नहीं लड़ेगा करेगा, और अगर लैंड करेगा दोबारा उड़ेगा नहीं, नोबडी नोज। वो चाइनीज माल है, चाइनीज खुद उसको ढंग से इस्तेमाल नहीं करते, तो पाकिस्तानियों को बोल दिया लो गरीबों तुम खेलो इससे, एयरफोर्स एयरफोर्स खेलो इससे। तो अब इनका हो गया बेड़ा गर्क। ये पेमेंट कितनी मांग रहे हैं? ये पेमेंट मांग रहे हैं इसको करने के लिए कि भाई six hundred and eighty two thousand dollars.
Six hundred and eighty two thousand dollars. भाई साहब ये वन मिलियन डॉलर आपका हुआ करीब आठ करोड़ तीस लाख मोटा मोटी, आठ करोड़ बीस, आठ करोड़ तीस, वन मिलियन डॉलर, यानी कि पाकिस्तान को लगभग चाहिए पांच करोड़ डॉलर, पांच साढ़े पांच करोड़ डॉलर नहीं, माफ करना, पांच साढ़े पांच करोड़ इंडियन रुपीस। मैं मोटा मोटी बता रहा हूं आपको, कुछ दस बीस हजार डॉलर दाएं बाएं हो सकता है इसमें, मैं एक्यूरेट नहीं है मेरा मामला इसमें, लेकिन इनको चाहिए six hundred and eighty two thousand, तो आप ये लगा लो कि सात करोड़, पांच छह करोड़, सात करोड़ पकड़ लो, सात साढ़े सात करोड़ पकड़ लो, और क्या है। एट्टी थ्री पे तो एक डॉलर हो जाता ना पूरा, eighty three rupee, eighty three rupees पे एक डॉलर हो जाता है आपका, तो आप पकड़ लो सात करोड़ भी पकड़ लो मोटा मोटी। इनके पास सात करोड़ इंडियन नहीं है और ये कह रहे हैं कि हमें US foreign military sales FMS programme को हमने six hundred and eighty two thousand dollar देना है। पाकिस्तान ये कह रहा है कि कहां से दें, कहां से दें। इनके मंत्रियों के अलल्ले तलल्लों के लिए इनके पास पैसे हैं, ठीक है जी। अब ये गए थे, वो जो ईरान का नया प्रेसिडेंट बना है, बीस पच्चीस लोगों का डेलीगेशन गया फ्लाइट पकड़ के तेहरान, उसकी स्वेरिंग इन सेरेमनी। तुम्हारा क्या लेना देना यार, तुम्हारा क्या लेना देना, मतलब मुझे आज तक ये समझ में नहीं आया। फिर ये कहेंगे कि इंडिया हमसे जलता है और हम लोग बड़ी तरक्की कर रहे हैं और इस्लामी मुल्क हैं, कलमा पढ़ के बने, और वो सब छोड़ो यार। साफ सीधी एक बात बताओ कि हुआ क्या है मैटर तुम लोगों का। तुम कहते हो कि तुम्हारे पास F-16 को उड़ते रहने के लिए you don't have money, उसका मेंटेनेंस के लिए six hundred and eighty two thousand dollars देना है, जो कि ज्यादा बड़ी रकम नहीं है, सात सवा सात करोड़ पकड़ लो मोटा मोटी। तुम्हारे पास उतने पैसे नहीं है इंडियन रुपीस, पाकिस्तानी होंगे इक्कीस बाईस तेईस करोड़ पाकिस्तानी रुपीस, वो तुम्हारे पास नहीं है। लेकिन तुम्हारे पास पूरा ईरान भेजो। अच्छा, ईरान में कुछ हो जाता है तो ये चले जाते हैं, सऊदी अरब में किसी का कोई पता नहीं कुछ हो गया, कोई प्रिंस का कोई बर्थडे हो गया, ये लोग उनको कॉन्ग्रेचुलेट कर देते हैं, कभी यूएई चले जाते हैं, कभी लंदन चले जाते हैं। इतना ट्रैवल क्यों करते हैं पाकिस्तानी? और ये पाकिस्तानी कौम इतनी बेहिस हो गई है, पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी कौम कभी इनसे नहीं पूछती कि पागल के बच्चों तुम लोग हर रोज प्लेन लेके, तुम लेकर क्या आते हो वापस पाकिस्तान? यार मैं पाकिस्तानी भाइयों बहनों से पूछ रहा हूं, आप लोग पूछते नहीं सवाल जवाब इनसे? Don't you ask your politicians? जैसे यहां पे हमें पता है, हमें यह पता है कि अगर मोदी जी जाते हैं कहीं पे, इतने अरब की डील लेकर आ रहे हैं, भारत में इतनी इन्वेस्टमेंट हो रही है, इतनी फैक्ट्रियां खुल रही हैं, क्योंकि यहां पे वो सवाल पूछे जाते हैं। These questions are asked. आपके यहां कोई सवाल नहीं पूछता। आपके यहां जब मन चाहा प्लेन उठाया, शहबाज शरीफ ने बोला आओ, पचास सौ लोगों को लेकर अमेरिका में रह रहे हैं सात सात दिन, पता नहीं क्या कर रहे हैं, क्या अपनी ऐसी तैसी फिरवा रहे हैं। लंदन जाते हैं तो दस दिन से पहले आते नहीं।
लंदन जाते हैं, दस दिन से पहले नहीं आते ये लोग। काम इनका दो घंटे का है, वो भी मजबूरी वाला। दस दिन रहेंगे क्यों? इससे बढ़िया तो इंडिया का चला ना, मोदी जी की सिंपल सी बात है। मीटिंग है, सवेरे उन्होंने इस समय की मीटिंग बोली कि हाँ ठीक है, इस समय की मीटिंग है, वो आते हैं, वो जहाज़ में ही नहा धो के कपड़े वपड़े बदल के बाल बना के वहीं पे अपना हेलो हेलो जिसको बोला, गले मिले, हाथ वहीं पे साइन वाइन करा और वहीं पे जहाज़ में वापस गए, जहाज़ वापस उड़ गया। कई देशों का तो दौरा ऐसा होता है मोदी जी का जहाँ पे रात को रुकते ही नहीं वो, रात को रुकते ही नहीं। पायलट उसके अंदर फालतू चलते हैं, दो पायलट चला रहे हैं जहाज़ को, दो थक गए, दूसरे दो आओ, ये सो रहे हैं, जहाज़ चलता रहता, उड़ता रहता, वापस गए वापस आ गए। कोई होटल वोटल का चक्कर ही नहीं, कोई वहां पे रह के क्यों समय बर्बाद करना हर जगह। अभी मैं बता रहा हूं, अभी इस्माइल हानिया मर गए, ये पाकिस्तान डेलीगेशन भेज देगा नमाज जनाजा में, मैं आपको बता रहा हूं, इतने फालतू लोग हैं, इतने फारिग हैं ये लोग। अब क्या हुआ कि इनकी 9/11 के बाद काउंटर टेररिज्म पार्टनरशिप हुई अमेरिका के साथ, तो अमेरिका और इनसे दयावान हो गया। पहले जब ये न्यूक्लियर वेपन्स बना रहे थे तो अमेरिका ने अपने आंख बंद कर दिए कि ये हमारे बड़े अच्छे दोस्त हैं, सोवियत रूस के खिलाफ हमारी मदद कर रहे हैं अफगानिस्तान में। फिर 9/11 के बाद इनकी जरूरत पड़ी। अब क्या हुआ है कि अमेरिका की जो नज़र है वो पाकिस्तान से हट गई। क्यों हट गई साहब? वो इसलिए हट गई है कि अमेरिका अफगानिस्तान से चला गया। अब वो पाकिस्तान से कहता है कि तुम पैसे ले लो, ठीक है जी, तुम पैसे ले लो और तुम जो हम काम कहते हैं हम ट्रांजैक्शनल रिलेशनशिप करेंगे, हम तुम्हें इतना पैसा देंगे, तुम वो कर देना। और मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही, इनको साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर मिले थे अभी एक डेढ़ साल पहले। एडिटर साहब जरा वो दिखाओ, इनको साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर मिले थे इन्हीं F-16 के चलते कि इसका मेंटेनेंस करवा लो। साढ़े चार सौ मिलियन डॉलर कहां गए किसी के बाप को नहीं पता, कौन गड़क गया, डकार नहीं मारी इन लोगों ने। भाई साहब डकार नहीं मारी इन लोगों ने। Six hundred and eighty thousand US dollars नहीं है। ये पैसा गया कहां पे यार? ये कौन खा गया पैसा? कौन से जर्नैल ने डीएचए का कॉर्नर प्लॉट ले लिया? किसने एवन फील्ड में अपार्टमेंट बना लिए? ये पैसा गया कहां पे?